Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल Vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे और हम भी व्यस्त हैं। आज मेरा तो कल से ही, जैसा कि कल के ब्लॉग में भी हम बताए थे, मेरा सर बहुत दर्द हो रहा है, तो आज भी वही हाल है। जब तक बाम लगा रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर से दर्द शुरू हो जा रहा है। और जुम्बा क्लास भी हम नहीं कर पा रहे हैं, हमको मेरा तबीयत ठीक नहीं है थोड़ा, दो दिन से, दो तीन दिन से। तो अभी सुबह में आज किट्टू के पापा, उनको कटहल बहुत पसंद है भाई, तो वो कटहल ले आए हैं। कटहल आए तो दो तीन दिन हो गया रखे थे, तो वो बोले नहीं आज इसका कोफ्ता बनाना है, तो अब वहीं जा रहे हैं बनाने, कोफ्ता की तैयारी कर रहे हैं। तो हम सरसों का तेल लिए कुकर में, जिसमें कटहल बॉईल करना है उसमें भी तेल लगा दिए, चाकू में भी लगा लिए हैं और हाथ में भी सरसों तेल लगा लिए, ताकि इसका दूध जो कटहल का है वो चिपके नहीं। ये कटहल का दूध बहुत चिपकता है और बहुत गंदा लगता है बाद में। तो बस लगा करके और कटहल को गोला गोला ऐसे काट लेंगे। और कटहल काफ़ी बड़ा था तो हमको लगा कि हम पूरे का बना के करेंगे क्या, काट तो रहे थे कि पूरे का बनाएंगे, लेकिन फिर सोचे कि पूरा नहीं बनाएंगे, आज कोफ्ता बनाएंगे, कल एक और दूसरे तरीके से कटहल का सब्जी बनाएंगे, तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो आज अभी हम आ, बस इतना का ही बनाएंगे। और इसको गोला काटने से फ़ायदा ये रहता है कि एकदम गोले गोले तुरंत छिला जाता है, छीलने में बड़ा आसानी रहता है गोला कटहल काटने से। तो बस देखिए हम कितना फटाफट से छील लिए हैं और इसको काट देंगे, कुकर में ही सीधे डालेंगे काट करके, किसी और बर्तन में नहीं लगाएंगे, नहीं उसमें भी तेल लगाना पड़ेगा। इसका दूध चिपक जाता है बर्तन में तो जल्दी छूटता नहीं है और बहुत ही बेकार लगता है। तो हम सीधे कुकर में ही तेल लगाए हैं, अब उसी में काट के डाल देंगे। और मेरा तबीयत ठीक नहीं था तो उठने में भी लेट हो रहा है आजकल, और जब लेट से उठिए तो सारा काम एकदम लेट हो जा रहा है। तो लेट तो हो रहा है, लेकिन कोफ्ते में टाइम भी लगता है, लेकिन ऐसे हम जो बना रहे हैं बड़ा फटाफट से बन जाएगा। तो बस अब सारा कटहल छील के ऐसे ही काट करके डाल देंगे कुकर में। उसके बाद इसको बंद कर देंगे, थोड़ा सा पानी भी डालेंगे। अभी देखिए कुकर में हम मेरा कटहल छिला गया है। अब इसको रखेंगे, एकदम ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं रखेंगे, नहीं तो फटाक से सीटी आ जाएगा और पकेगा नहीं। और इसमें एक कटोरी पानी डाल देंगे ताकि कटहल अच्छे से बॉईल हो जाए। तो इसको दो सीटी लगाएंगे, दो सीटी के बाद इसको उतारेंगे। तो अभी मेरा जब से कटहल पक रहा है तब से मसाला तैयार कर लेंगे कोफ्ता में जो डालना है हमको। तो ये है सूखा खड़ा धनिया, सूखा खड़ा धनिया हम बहुत कम लेते हैं तो अभी बहुत थोड़ा सा लिए हैं, सूखा खड़ा धनिया है। और ये है गरम मसाला कूटा हुआ, पीसा हुआ मतलब पीस लिए, हम घर पे ही गरम मसाला पीसे हैं तो थोड़ा सा दरदरा पीसे हैं तो इसको डाल लिए हैं एक चम्मच। उसके बाद इसमें लहसुन लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि ये ग्रेवी एकदम मस्त टेस्टी बनने वाली है तो थोड़ा सा ज़्यादा। और प्याज एक ठो पीस ले रहे हैं, बस एक प्याज पीसेंगे, ज़्यादा नहीं। और ये हरा मिर्चा तीन चार हम ले लिए हैं। आ, थोड़ा सा चटपटा तीखा रहता है तभी मज़ा आता है ना। तीखा जिसको खाना, जिसको पसंद होगा तीखा ना, वो समझ लेगा कि तीखा खाना खाने में एकदम चटपटा। गर्मी में हमेशा तो नहीं, लेकिन कभी-कभी खा लेना चाहिए। तो ये देखिए मेरा बॉईल हो चुका है कटहल। बाद उसको हम बंद कर दिए तो उसके बाद पूरा भाप निकल गया है, तब इसको खोले हैं। तो ऐसे इसको कुकर में से निकाल लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी दबा के, ताकि ज़्यादा पानी ना रहे, नहीं तो फिर मेरा बेसन गीला हो जाएगा और ज़्यादा बेसन हमको डालना भी नहीं है। तो ऐसे दबा दबा के इसको निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा निकल जाएगा। तो देखिए एकदम गल चुका है मेरा कटहल जो है, दो सीटी में एकदम गल चुका है। तो इसमें डालेंगे बेसन, और बेसन थोड़ा सा ही डालेंगे जैसा कि हम बताएं, बस इतना डालेंगे कि कटहल और बेसन दोनों का बाइंडिंग अच्छे से बन जाए। तो बस दो चम्मच डाले हैं, बड़ा चम्मच है मेरा थोड़ा, <coughs> सॉरी मेरा थोड़ा बड़ा चम्मच है तो उससे दो चम्मच। और उसके बाद हींग, हींग तो ज़रूरी है, कटहल और बेसन है दोनों, तो हींग। और उसके बाद हम अजवाइन ले लिए हैं, तो अजवाइन को एकदम अच्छे से क्रश कर लिए हैं हाथ में। उसके बाद डाल दिए, उसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल दिए हैं और ये थोड़ा सा डालेंगे नमक। नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि हमको नमक ग्रेवी में भी डालना है, तो कोफ्ते में बस थोड़ा सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं। आ, नहीं तो अगर ज़्यादा हो जाएगा तो ग्रेवी में भी रहेगा तो वो अच्छा नहीं होगा, फिर टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और इसमें थोड़ा सा हम अदरक डाले हैं और एक खड़ी मिर्च है हरी, उसमें चार खड़ा खड़ा उसमें चार ठो चीरा लगा लिए, उसके बाद एकदम बारीक बारीक काट के डाल दिए हैं। बस इसमें सारा चीज़ हो गया। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, सारा जो हम डाले हैं मसाला और बेसन अच्छे से मिक्स करेंगे इसको, ताकि बेसन और ये कटहल जो है एकदम बढ़िया से, कटहल जो है वो ज़्यादा पका होना चाहिए तभी तो ये पूरा अच्छे से मिक्स हो पाता है उसमें बेसन में।
नहीं तो फिर ये कटहल अगर पका नहीं रहेगा तो वो गांठ गांठ रह जाएगा तो वो फिर टेस्टी नहीं लगता। तो ये देखिए मेरा अच्छे से एकदम हो गया और बैंडिंग भी अच्छे से बना है। दो ही चम्मच बेसन डाले हैं, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा डालेंगे तो फिर बेसन बेसन अच्छा नहीं लगेगा। और ये देखिए बस ऐसे ही गोला गोला छोटा छोटा सारा कोफ्ता बना लेंगे कटहल का। और ये देखिए अभी तो ये नहाने के लिए इधर उधर घूम रहे हैं। <laughs> तो ये मेरा कोफ्ता बन के तैयार गोला। अब इसको हम फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए इसमें हम कढ़ाई चढ़ा लिए, उसमें डालेंगे सरसों तेल और फ्राई करेंगे। फिर इसी में सर सॉरी सब्जी भी आ, बनाएंगे तो थोड़ा सा तेल ज़्यादा डाल दिए हैं ताकि कोफ्ता अच्छे से फ्राई हो सके। तो ये देखिए मेरा कढ़ाई एकदम गर्म हो चुका है। अब इसमें हम कोफ्ता डाल देंगे। और कोफ्ते के सब्जी में या सूरन के सब्जी में इस सब में तो थोड़ा सा तेल मसाला रहता ही है, फिर भी हम बहुत कोशिश किए हैं कम तेल मसाले में बनाने के लिए, क्योंकि गर्मी है तो गर्मी में तो सभी को कम तेल मसाला खाना ही चाहिए। तो ये देखिए मेरा कोफ्ता अच्छे से एकदम हो चुका है, ब्राउन हो चुका है। तो अभी इसको निकाल लेंगे कढ़ाई के आ, किनारे लगा करके इसका तेल निकाल लेंगे। उसके बाद पूरा निकाल लेंगे। उसी तरह पूरा कोफ्ता फ्राई कर लेंगे। और मेरा कोफ्ता फ्राई हो चुका है। तो मेरा कढ़ाई बहुत गर्म हो चुका था, उसमें हम जीरा, तेज़पत्ता, हींग, मिर्चा, अदरक और ये प्याज। मेरा तेल बहुत गर्म है <laughs> तो हमको लगा जल ना जाए, तो हम फटाफट से सब डाल दिए। अभी प्याज डाल दिए हैं। तो अब मिक्स करके अच्छे से सब अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालेंगे तो प्याज जल्दी से गल जाएगा। वैसे भी नया प्याज है तो ये पानी बहुत छोड़ता है। पुराना जो प्याज था इतना पानी नहीं छोड़ता था, उसका सूख गया था, लेकिन ये पानी बहुत छोड़ता है। तो अभी बस इसको भून लेंगे ब्राउन होने तक। ये देखिए मेरा प्याज ब्राउन हो चुका है। अब इसमें डालेंगे जो मसालों का पेस्ट बनाए थे हम, सारे मसाले का जो पेस्ट बनाए थे उसको डाल देंगे और उसके बाद मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद देखिए धुआं, ये पूरा एकदम धुआं धुआं हो जाता है, बहुत झांक लगता है ये। तो अभी सूखा है मेरा मसाला, तो ये थोड़ा सा जार में हम पानी डाल के पूरा धुल के उसमें फिर डाल देंगे। आ, पानी रहेगा थोड़ा सा तो मसाला अच्छे से पकेगा, सूखा रहेगा तो जल जाएगा, जल्दी से सूखा हो जाएगा। और इसमें हल्दी पाउडर डाल दिए। अब मसाले को अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका मतलब लहसुन का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। और इसमें थोड़ा सा डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत ही मस्त आता है, है ना, देखने में बहुत ही टेस्टी लगता है सब्जी और टेस्टी बनता भी है। तो बस ये देखिए मेरा मसाला भुना चुका है। अभी थोड़ा सा एक दो मिनट बाकी है तो हम ये कांटा वाला चम्मच ले लिए हैं। तो कांटा वाला चम्मच लेके सारे कोफ्ते में इसको होल कर देंगे।
ताकि मेरा जो ग्रेवी है वो कोफ्ते में अंदर अच्छे तरीके से चला जाए। वैसे नहीं करते हैं तो फिर अच्छे से कोफ्ते के अंदर ग्रेवी नहीं जाता। ऐसे अगर इसको होल कर देंगे तो चला जाएगा। और हम मसाला भी बीच बीच में चलाते रहें। मेरा मसाला हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। ये देखिए उसी जार में डाल दिए कि जो भी थोड़ा मोड़ा मसाला लगा है उसको धुल के उसको डाल देंगे। थोड़ा सा भी वेस्ट नहीं करेंगे मसाले को, है ना, वेस्ट नहीं करना चाहिए कुछ भी। तो इसमें हम दो ढाई कटोरी पानी डाल दिए हैं। अब इसको छोड़ देंगे खौलने के लिए। और थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे क्योंकि नमक हम बस कोफ्ते में थोड़ा सा डाले हैं तो ग्रेवी में भी और मसाले में भी डाले थे, सॉरी प्याज में, तो वो भी कम डाले थे, तो थोड़ा सा ग्रेवी में भी डाल दिए हैं। अब इसको छोड़ देंगे खौलने के लिए। तो ये देखिए मेरा ग्रेवी एकदम अच्छे से खौलने लगा है और खौलते हुए इसको पाँच मिनट हो चुका है। तो अब इसमें हम कोफ्ता मिला देंगे। कोफ्ता को धीरे धीरे हम डाल रहे हैं ताकि मेरे ऊपर ना छिटक जाए ये ग्रेवी। बहुत ये नीचे छटक के आ जाता है। हम लोहे का कढ़ाई चढ़ाए हैं छोटा वाला, और लोहे का कढ़ाई का सब्जी तो वैसे भी ज़बरदस्त होता है ना। जो लोग भी खाते हैं लोहे कढ़ाई में उनको पता होगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो ये देखिए मेरा कोफ्ता बन के एकदम तैयार है। और इसमें अब डालेंगे हरा धनिया। हरा धनिया हम काट करके धुल के उसका पानी सुखा के उसको काट के एक टिफ़िन में भर के रख दें, बस डालना रहता है। तो डाल दिए हैं, पाँच मिनट ढक के रख देंगे। तो देखिए धनिया हम डाल के इसको छोड़ दिए हैं। ये बस अब हम गैस बंद कर दिए। गैस बंद करने के बाद इसको पाँच मिनट ढकेंगे, उसके बाद हम लोग खाना खाएंगे। ये देखिए क्या मस्त एकदम हुआ है ना। और इसको पाँच मिनट हम ढक के रख देंगे तो ये और ही एकदम मतलब धनिए का फ्लेवर और पूरा जो मसाला है एकदम अच्छे से आ जाएगा सब्जी में फ्लेवर, मतलब धनिए का फ्लेवर जो है सब्जी में आ जाएगा। तो ये चावल, ये दूध सब मेरा तैयार है। आज रोटी नहीं बनाए हैं दोपहर में, इनसे पूछे हैं तो इनका भी मन नहीं था रोटी खाने के लिए, तो चावल और कटहल का कोफ्ता। तो फ्रेंड्स देखिए मेरी थाली लग चुकी है और मेरी थाली में आज है चावल, katahal का कोफ्ता और सलाद। बस यही है, आज रोटी नहीं बनाए हैं। तो अगर आप लोगों को ये मेरा katahal kofta recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। जो नए हैं मेरे वीडियो पे प्लीज़ सब्सक्राइब करके आप भी मेरे परिवार में शामिल हो जाइए। मिलते हैं आप लोगों से एक ऐसे ही अच्छे से नई ब्लॉग में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।